हेलो गाइस, आपका स्वागत है technic 2 grow में। आज हम आपको सिखाने वाले हैं plumber का काम। तो देखिए, plumber के काम करने के लिए आपको जो है कि सबसे पहले जो है कि ज्वाइंट करना आना चाहिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दें, नीचे वाला जो रेड कलर का बटन दिखाई दे रहा है सब्सक्राइब करें, हर तरह का video आपको मिलेगा और अंत तक बने रहे, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा ज्वाइंट करने के लिए। तो सबसे पहले जब आप पाइप कटिंग करते हैं तो उसका जो कटिंग का जो कटिंग होता है जहाँ से वहाँ पर जो बच जाता है बुरादा, उसको आपको साफ़ करना है, जो कि सीरीज कागज़ यानी कि सेंड पेपर से। अगर आप प्रोफेशनल plumber बनना चाहते हैं, plumbing का काम कैसे करें, आप कोई भी काम कर रहे हैं plumbing का, तो अगर देख सकते हैं इस तरह से कटिंग जब होता है हेक्सो ब्लेड से या हेक्सो फ्रेम से आप अगर कटिंग करते हैं तो इस तरह से बुरादा रह जाता है। तो इसको क्या करना है कि आपको बहुत ही अच्छा तरीका से सफाई करना है। देख सकते हैं वीडियो में मैं जिस तरह से सफाई कर रहा हूँ, तो सफाई करना है। चिपिंग जो करना है आपको ड्रिल रखना है, plumber के पास ड्रिल होना चाहिए, टूल्स में पाइप रिंच होना चाहिए, ये सब होना चाहिए। देख सकते हैं कितना ही अच्छा सफाई हो गया है। उसके बाद जो अब हमारा आता है कि हम सॉल्वेंट लगाएंगे, तो सबसे पहले जो है कि फिटिंग को भी हाथ से सफाई कर लेना है या कपड़ा से सफाई कर लेना है, ठीक है। अगर आप विदेश जाते हैं, विदेश में दुबई वगैरह हम plumbing के काम करते हैं तो आपको क्लीनर मिलता है सफाई करने के लिए। सबसे पहले फिटिंग में लगाएंगे बहुत ही अच्छा तरीके से। उसके बाद जो है कि हम लगाएंगे अपना पाइप में, जो पाइप हम ज्वाइंट कर रहे हैं, जिस फिटिंग से कनेक्ट कर रहे हैं, तो उसमें लगाएंगे। अगर आप दुबई वगैरह जाते हैं तो इस तरह से अगर आप काम करते हैं तो आपको कोई भी समझेगा कि हाँ प्रोफेशनल plumber है। तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहें, आपको पूरा ज्वाइंट करने का मैं तरीका बताऊंगा। तो देख सकते हैं इस तरह से आपको हाथों से जो है कि मिला देना है। उसके बाद से फिटिंग में भी हाथ घुमा सकते हैं अगर बराबर ग्लू नहीं लगा हुआ है, यानी कि सॉल्वेंट बराबर नहीं लगा हुआ है। उसके बाद से आपको इस तरह का से पोंछ देना है। देखिए मैं किस तरह से पोंछ रहा हूँ, ये पूरा फिटिंग में फैलाना नहीं है। देख सकते हैं किस तरह से मैं बहुत ही बेहतरीन सफाई कर रहा हूँ। तो सफाई करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप सफाई करते हैं तो देख सकते हैं जॉइंट बहुत ही क्लियर होगा, अंदर भी ग्लू बराबर लगाना है, यानी कि सॉल्वेंट बराबर लगाना है। उसके बाद से हम बात करते हैं कि हमारा जो है कि देख सकते हैं इसको भी हम किस तरह से सफाई कर रहे हैं, देख सकते हैं। तो सफाई हमेशा आपको करना है। अगर आप प्रोफेशनल plumber बनते हैं, सऊदी, दुबई, ओमान वगैरह आप जाते हैं काम करने के लिए, तो आपको जो है कि कोई भी काम है आपको सफाई करके अगर काम करते हैं तो कोई भी कहेगा कि हाँ प्रोफेशनल plumber है। तो प्रोफेशनल plumber बनना है तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहें, बहुत कुछ आपको जानकारी देने वाला हूँ ज्वाइंट करने के बारे में। तो ये हमारा एक हो गया। उसके बाद से हम इसको करेंगे, थोड़ा सा चिपिंग करना है तो देख सकते हैं चिपिंग जो है कि आपको ड्रिल स्टोर द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा। अगर दुबई वगैरह में रहते हैं, अगर इंडिया में भी काम करते हैं तो आप इस तरह से अगर plumber का काम करेंगे तो कोई भी आपको बुलाएगा, इससे आपका ज्वाइंट जो है कि लीकेज नहीं आएगा। तो चिपिंग भी करना बहुत ही आसान होता है, आपको ड्रिल रखना चाहिए, ठीक है। और मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप ड्रिल बाई कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर आप चिपिंग करते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त चिपिंग होगा ड्रिल से। ये ड्रिल जो है कि हमारा तीनों फॉर्मेट वाला है, ड्रिल भी होगा, हैमरिंग भी होगा और स्क्रू भी टाइट होगा, यानी कि आप सब कुछ कर सकते हैं इस ड्रिल से। उसके बाद चिपिंग करने के बाद से ज्वाइंट करने का बारी आता है। तो देखिए ज्वाइंट करने के लिए हम बार बार आपको बता रहा हूँ कि हर कोई भी ज्वाइंट हो आपका, तो उसमें जो है कि सॉल्वेंट जो है कि आपको सबसे पहले आपको लगाना है तो फिटिंग में लगाना है, आपको पाइप में नहीं लगाना है। दोस्तों कितना बार plumber को मैं देखता हूँ कि वो हल्का फुल्का लगाकर और ज्वाइंट कर देते हैं। इसलिए क्या होता है, अगर आप घर पे भी काम करा रहे हैं या किसी के घर पे काम कर रहे हैं, अगर अच्छा काम करिएगा तो आपको हमेशा वो आदमी बुलाएगा कि हाँ अच्छा काम किया था, हमारा लीक नहीं आया। आप ऐसे ज्वाइंट करेंगे तो बहुत दिन तक चलेगा। और ज्वाइंट करते टाइम में आपको पाइप को घुमाना बहुत ज़रूरी इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद से आपको पोंछ देना है। देखिए मेरा जो है कि ज्वाइंट कितना ज़बरदस्त हो रहा है और क्लियर ज्वाइंट हो रहा है। अगर आप इस तरह से ज्वाइंट करते हैं तो कोई भी आपको plumber बोलेगा नहीं, तो बोलेगा कि ये तो झोला छाप plumber है। तो आपको अच्छा प्रोफेशनल plumber बनने के लिए ऐसा ही ज्वाइंट करना होगा। उसके बाद से देख सकते हैं हमारा जो है कि अब इसको हमने मार्किंग कर लिया हूँ, वहाँ पर लगाकर एक मार्किंग कर लिया कि हमारा पाइप जो है कि मार्किंग करना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। उसके बाद से आप ज्वाइंट करेंगे तो आपका ज्वाइंट भी सीधा होगा। तो सबसे पहले जो भी आप सॉल्वेंट लगा रहे हैं, चाहे cpvc हो या यूपीवीसी का ज्वाइंट हो, तो सबसे पहले आपको लगाना है अपना फिटिंग में। यानी आप कोई भी फिटिंग कर रहे हैं, चाहे वाल फिटिंग कर रहे हैं या कुछ भी, तो सबसे पहले फिटिंग में लगाना है, हल्का नचाना है आपको ज्वाइंट करते टाइम में। देख सकते हैं इस तरह से अगर ज्वाइंट आप करते हैं उसके बाद से पोंछ देना है तो बिल्कुल क्लियर ज्वाइंट होगा आपका, ठीक है। तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहे, मैं सब कुछ बताने वाला हूं। तो इस तरह से ये हमारा ज्वाइंट हो गया। उसके बाद से हमारा जो है कि हम इसमें बराबर ग्लू लगाएंगे। जी हाँ, ग्लू लगाएंगे, बिल्कुल बराबर लगाना है आपको, जो है कि सॉल्वेंट जो है कि बिल्कुल बराबर लगाना है। तो देख सकते हैं इस तरीक़ा से हम जो है कि यहाँ पर अब रख के एक ज्वाइंट और करेंगे। आपको पूरा वीडियो पर अंत तक बनाना है, आप एक ही वीडियो में सब कुछ सीख जाएंगे। इस तरह से अगर आप ज्वाइंट करते हैं, देख सकते हैं इसको लगाकर हमें एक एल्बो इधर ले लेना है, क्योंकि ये हमारा मोटर का डायरेक्ट पानी है। देख सकते हैं एक वाल लगा हुआ है यूपीवीसी का, तो हमारा जो हाफ इंच का पाइप है यहाँ पर हम क्या करेंगे कि अगर हमारा मोटर कभी चालू है, फ्रेश वाटर का ज़रूरत है, तो हम यहाँ से वाल ओपन करेंगे। तो वाल ओपन करेंगे तो हमारा पानी जो है कि फ्रेश पानी इधर से मिलेगा। हमारा जो है कि फ्रेश वाटर का पानी जो है कि पंप से डायरेक्ट मिलेगा, यानी कि मोटर से आपको डायरेक्ट मिलेगा। तो देख सकते हैं इस तरह से आपको ग्लू लगाना है। और ग्लू जो है कि यानी कि सॉल्वेंट जो है कि सीमेंट जो है कि cpvc का आपको बराबर लगाना है। देख सकते हैं चारों तरफ बराबर लगाइएगा तो लीक का है जो कि चांसेस बहुत ही कम रहेगा। और ज्वाइंट जो है कि हिला कर करना है, आपको घुमा कर करना है। इस तरह से अगर आप ज्वाइंट करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका ज्वाइंट परफेक्ट आएगा। तो ये हमारा ज्वाइंट हो गया। अब हम करेंगे वो लास्ट वाला जो हमारा वाल के पास पकड़ेगा दोस्तों। तो देख सकते हैं ये भी हमारा हो गया है। तो अब हम लास्ट में इसका ज्वाइंट करने वाले हैं। तो इसको ज्वाइंट करने के लिए देख सकते हैं अब हमारा जो है कि लास्ट वाला ज्वाइंट करेंगे, जो कि हमारा देख सकते हैं ये जो है कि बहुत ही फ्रेश करना है, आपको बराबर करना है। देख सकते हैं ग्लू जो है कि हमारा सॉल्वेंट है, बराबर लगाना है। अगर आप कहीं पर भी काम करते हैं, अगर सफाई से काम करते हैं तो कोई भी बोलेगा कि हाँ इसका काम टिकाऊ है और मजबूत है, तो वो आपसे काम कराएगा। तो अंदर लगाकर अंदर भी हाथ घुमाना है, उसके बाद से हमें इसको कर देना है पूस। इस तरह से पूस करके और पोंछना बहुत ज़रूरी है। अगर आप सफाई करते हैं यानी कि ग्लू को जो है कि साफ़ करते हैं तो इससे जॉइंट आपका और मजबूत होगा और क्वालिटी आपका बढ़ेगा दोस्तों। तो इस तरह से अगर आप काम करते हैं तो आपको कोई भी बोलेगा कि हाँ वह प्रोफेशनल plumber है।
तो देखिए अभी हम क्या करते हैं कि एक जॉइंट और मारेंगे आपके सामने। आप वीडियो पर अंत तक बने रहें तो देख सकते हैं यह हमारा जॉइंट हो गया है। अब हमारा काम आता है कि इसमें अब मारेंगे हम मसाला, यानी कि हम मारेंगे इसमें सैंड और सीमेंट मिलाकर मारेंगे। तो इस तरह से अगर आप जाम करते हैं तो आपका क्वालिटी और कोई भी बोलेगा कि plumber बहुत अच्छा है। तो इस तरह से अगर आप काम करते हैं तो बेहिचक मसाला लगा सकते हैं, आपको कोई टेंशन नहीं है कि लीक आएगा। अगर मेरे दिए हुए फार्मूले का यूज करते हैं, मेरे मैंने वीडियो में जिस जिस तरीक़ा से बताया हूँ ज्वाइंट करने का, तो आप इस तरीके से ज्वाइंट करते हैं तो आपका कभी भी लीकेज का चांसेस नहीं रहेगा, आपका हंड्रेड परसेंट लीक नहीं आएगा। video achcha लगा हो तो लाइक करें, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं क्या ये ज्वाइंट करने का तरीका सही है। अगर आप किसी के घर में भी काम करते हैं तो इस तरीके से आप करेंगे तो आपको कोई भी नाम लेगा और आपको फिर बार बार बुलाएगा वो। video achcha लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर आए हो पहली बार सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ।